नमस्कार, आज इस वीडियो में हमें आपको एक लेटर दिखाने जा रहे हैं। ये लेटर लखनऊ से आया है। ये अभी जो है जल्द ही लेटर आया है, बहुत जल्द, और जल्दी ही आपको इसमें जो लेटर में लिखा है वो काम कंप्लीट भी करना है। इसलिए हम आपको ये वीडियो बना के दिखा रहे हैं कि ये फॉर्म जो है, जो लेटर है लखनऊ से फॉर्म भरवाने के लिए है, वो kanya sumangala फार्म भरवाने के लिए है। तो इसमें हम लेटर में आपको दिखाएंगे क्या-क्या है, पूरा हम पढ़ के सुना रहे हैं आपको। तो वीडियो को पूरा सुनें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। और ये जो है, ये जो समस्त विकास खंड अधिकारियों के लिए लेटर है, जिला अधिकारी के लिए विकास खंड अधिकारी, परियोजना अधिकारी और समस्त खंड शिक्षा अधिकारी और प्रभारी चिकित्सा अधिकारी के लिए ये है। तो ये लखनऊ से लेटर है, वो हर ज़िले के लिए उपलब्ध हुआ है। तो ये हम आपको जो लेटर दिखा रहे हैं ये कौशाम्बी से है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। तो चलिए हम वीडियो को आपको पूरा ओपन करके दिखाते हैं। लेटर जो है, ये लेटर किस बारे में है कि समस्त विकास खंड जननी सुरक्षा के लाभार्थियों की सूची जो है वो संलग्न है। और इसमें जो है ये लेटर है कि kanya sumangala माननीय मुख्यमंत्री जी की जो योजना है वो बहुत महत्वाकांक्षी योजना है। इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही, उदासीनता क्षम्य नहीं है या क्षमा करने लायक नहीं है। अगर किसी ने भी लापरवाही की इसके साथ, तो ये लेटर अभी जो है सूचना जो है के रूप में आवेदन पत्रों की प्रगति जो सूचना प्रतिदिन पाँच बजे अधोहस्ताक्षरी को अवगत भी कराएंगे, ये कराए हैं। और इसमें हर जिले में पहुंचा भी मतलब दिया गया है, हर विकास खंड में। तो इस लेटर में क्या है कि ये मंत्री जी ने कहा कि इसमें जो है किसी की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो चलिए हम आपको पूरा लेटर पढ़ के सुनाते हैं कि ये लेटर अभी जो निकला है ये है सत्ताईस दो दो हज़ार बीस की है दिनांक, दो सॉरी दो हज़ार इक्कीस की है दिनांक सत्ताईस दो दो हज़ार इक्कीस। तो ये है समस्त विकास खंड अधिकारी के लिए, समस्त परियोजना बाल विकास परियोजना अधिकारी, समस्त खंड अधिकारी कौशाम्बी और समस्त प्रभारी चिकित्सा अधिकारी कौशाम्बी के लिए। तो विषय क्या है कि मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana का फॉर्म ऑनलाइन कराए जाने और अग्रसित किए जाने के संबंध में है। और इस समय जो है एक संचारी रोग चल रहा है, वो संचारी रोग के लिए जो अभियान चलाया जा रहा है उसमें आशाओं के साथ रैली निकाली है। तो रैली निकालनी है तो आप लोग सहयोग जरूर करें, आशा के साथ रैली जरूर निकालें। भैया हमारा काम बताना है, हमने बता दिया है, आप चाहे करें या ना करें ये आपकी मर्जी है, लेकिन ये ज़रूरी है करना। तो आइए खबर में पूरी क्या हम आपको बता देते हैं कि कृपया उपरोक्त विषय निदेशक बाल विकास कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्रांक संख्या सी नाइन फिफ्टी टू निदेशक कम सुमंगला रिपोर्ट 2020 और 21 दिनांक 2 फरवरी 2021 द्वारा kanya sumangala yojana अंतर्गत पात्र लाभार्थी को ऑनलाइन आवेदन कराकर लक्ष्य की पूर्ति कराए जाने के निर्देश दिए गए हैं। अतः उक्त के क्रम में आपको निर्देशित किया जाता है कि समस्त विकास खंडों में शिविर लगाकर ग्राम पंचायतों के सदस्य, ग्राम विकास अधिकारी, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और आशा बहुओं, नर्सों आदि के माध्यम से जननी सुरक्षा योजना से लाभान्वित तथा अन्य श्रेणियों के पात्र लाभार्थियों को ऑनलाइन आवेदन कराकर लक्ष्य की पूर्ति कराना सुनिश्चित करें तथा शिविर में ही लंबित आवेदन पत्रों को अपने स्तर से अग्रसित भी कराएं। ऑनलाइन हुए तथा अग्रसारित किए गए आवेदन पत्रों की प्रगति सूचना से प्रतिदिन साय पाँच बजे अधोहस्ताक्षरी को अवगत भी कराएं। तो kanya sumangala माननीय मुख्यमंत्री जी की महत्वाकांक्षी योजना है, इसमें किसी भी प्रकार की लापरवाही या उदासीनता क्षम्य नहीं होगी। समस्त विकास अधिकारी जनना सुरक्षा, जननी सुरक्षा के लाभार्थियों की सूची वन वन अदद। तो ये लेटर हमने आपको पढ़ के सुना दिया है। जो जानकारी आपको अच्छी लगी और जानकारी से संबंध जो आपको जानकारी मिली है ये हमने आपको दिया। अब आप आगे क्या करना है, आपको करना है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो ज़रूर देखें। धन्यवाद।